हेलो दोस्तों, आज 04 April 2021 के Current Affairs को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, देश का पहला कृषि आधारित सौर ऊर्जा संयंत्र यानी कि फार्म बेस्ड सोलर प्लांट कहाँ पे शुरू किया गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी, राजस्थान में। तो country's first farm based solar plant Jaipur district के भालोगी विलेज में राजस्थान में शुरू किया गया है। अच्छा, इसका कैपेसिटी होगा 17 लाख यूनिट पर ईयर और यह प्रोजेक्ट शुरू किया गया है अंडर प्रधानमंत्री कुसुम स्कीम के तहत। अच्छा, कुसुम का फुल फॉर्म होता है किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान। कुसुम स्कीम को 2019 में लॉन्च किया गया था और इसमें जो भी फार्मर या फिर ग्रुप ऑफ फार्मर है वो अगर सोलर पंप को इंस्टॉल करता है तो उसमें जितना भी लागत यानी कि कॉस्ट लगेंगे तो उस कॉस्ट को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। तो पहला 60% सब्सिडी ये गवर्नमेंट देंगे और 30% लोन बैंक द्वारा दिया जाएगा और 10% को फार्मर पे करेंगे। अगला क्वेश्चन है, PESB यानी पब्लिक इंटरप्राइज सिलेक्शन बोर्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, मल्लिका श्रीनिवासन। तो ये एमडी एंड चेयरमैन है ट्रैक्टर एंड फार्म इक्विपमेंट के, मल्लिका श्रीनिवासन, ठीक है। तो ये एमडी एंड चेयरमैन है TAFE का। अच्छा, ये फर्स्ट टाइम हुआ है जो किसी प्राइवेट सेक्टर स्पेशलिस्ट को हेड ऑफ PESB बनाया है, यानी कि पब्लिक इंटरप्राइज सिलेक्शन बोर्ड। अगला क्वेश्चन है, 2020 में किस देश ने सबसे ज़्यादा डिजिटल पेमेंट की है? तो इसका आंसर ऑप्शन ए, इंडिया ने। तो ये रिपोर्ट रिलीज़ किया है ACI world wide, जो UK best payment system company है। अच्छा, टॉप कंट्रीज़ में है इंडिया, जो 2020 में 25.5 बिलियन रियल टाइम पेमेंट किया है। अच्छा, चाइना सेकेंड नंबर पे है जो 15.7 बिलियन रियल टाइम पेमेंट किया है। तीसरे नंबर पे साउथ कोरिया और यूएसए का रैंक है 9। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश मेन बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 की मेज़बानी करेगा? तो इसका answer option B, Uzbekistan men boxing world championship 2023 को होस्ट करेंगे। तो ये ताशकंद में होस्ट किया जाएगा। ताशकंद कैपिटल है उज्बेकिस्तान का और इसका ये ट्वेंटी सेकेंड एडिशन को होस्ट करेंगे, ठीक है। अच्छा, रिसेंट न्यूज़ है, तो फीफा वुमेंस वर्ल्ड कप 2023 कौन होस्ट करेंगे? तो न्यूजीलैंड एंड ऑस्ट्रेलिया। याद रखिएगा फीफा वुमेंस वर्ल्ड कप 2023। अच्छा, आईसीसी वुमेंस वर्ल्ड कप 2022 ये न्यूजीलैंड होस्ट करेंगे और इसमें ऑफिशियल सॉन्ग सेलेक्ट किया गया है गर्ल गैंग को। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड सिटीज़ कल्चरल फोरम में भारत का प्रतिनिधि कौन करेगा? Who will represent at the world cities cultural forum for India? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, अरविंद केजरीवाल। तो वर्ल्ड सिटीज़ कल्चरल फोरम इसमें शामिल किया गया है 40 वर्ल्ड सिटीज़ को और जिसमें London, Tokyo, New York and New Delhi भी शामिल है। और इसका थीम होगा द फ्यूचर ऑफ कल्चर। और इस, इसको इनवाइट किया है, मतलब अरविंद केजरीवाल को इनवाइट किया है सादिक खान, जो कि मेयर ऑफ लंदन है।
अगला क्वेश्चन है, be the brand ambassador of tribes India प्रतियोगिता किसके लिए लॉन्च किया गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन है ट्राइबल के लिए। तो जनजाति के लिए be the brand ambassador of tribes India contest को लॉन्च किया गया है। तो इसमें दो मतलब ट्राइबल के लिए दो कंटेस्ट को लॉन्च किया है। तो पहला है be the brand ambassador of tribes India and दूसरा है be a friend of tribes India. तो इसको कौन लॉन्च किया है? तो ट्राइफेड यानी कि tribal cooperative marketing development federation. दूसरा है union tribal minister and government of India. तो ये तीनों मिलके दो कंटेस्ट यानी कि ट्राइबल के लिए दो कंटेस्ट यानी कि प्रतियोगिता को लॉन्च किया है। और इसका ऑब्जेक्टिव होगा to promote tribal crafts, culture and life style. अगला क्वेश्चन है, मोहम्मद बाज़ुम किस देश का नया राष्ट्रपति बना है? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी नाइजर। तो नाइजर का नया राष्ट्रपति बना है मोहम्मद बाज़ुम। अच्छा, नाइजर ये अफ्रीकन कंट्री है, मतलब अफ्रीकन कंटिनेंट का एक कंट्री है जिसका पड़ोसी देश है Algeria, Libya, Chad, Nigeria, Benin, Burkina Faso and Mali. Niger का कैपिटल है नायमी, ठीक है। आपको यहाँ पे लेक चड मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का दूसरा विभाजन संग्रहालय कहाँ पर बनाया जा रहा है? तो इसका आंसर ऑप्शन सी दिल्ली में भारत का दूसरा पार्टीशन म्यूजियम बनाया जा रहा है। और फर्स्ट पार्टीशन म्यूजियम कहाँ पे बना था? तो अमृतसर में। तो जो सेकंड बन रहा है दिल्ली में, तो वो फर्स्ट मतलब अमृतसर पार्टीशन म्यूजियम का एक्सटेंशन होगा, ठीक है। अच्छा, ये क्यों बनाया जा रहा है? To mark the partition of 1947 that change the face of Delhi forever. अगला क्वेश्चन है, लाला पार्जन सेंचुरी किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए गुजरात राज्य में लाला पार्जन सेंचुरी स्थित है। तो अब ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि यहाँ पे फॉरेस्ट में आग लगी है। तो इस सेंचुरी को कच्छ बस्टर्ड सेंचुरी के नाम से भी जाना जाता है और ये ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए जाना जाता है, ठीक है। अच्छा, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है आई you C N के मुताबिक, ठीक है। और ये कहाँ पे है? तो कच्छ डिस्ट्रिक्ट नालिया में। तो गुजरात में इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो इसके लिए ट्रिक है, बकेट को नल के पास लेके गए और फिसलन होने के कारण गिर गए। तो यहाँ पे कीवर्ड है नल, बकेट एंड गिर। तो आपको पता होना चाहिए कि गिर फेमस है गुजरात में, गिर नेशनल पार्क एशियाटिक लायन के लिए। तो कीवर्ड है नल, बकेट एंड गिर। तो नल से हो जाएंगे नल सरोवर बर्ड सेंचुरी, गिर से हो जाएंगे गिर नेशनल पार्क, यहाँ पे एशियाटिक लायन पाए जाते हैं, और बकेट से हो जाएंगे ब्लैक बक नेशनल पार्क। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बीपी कानूनगो किस बैंक से रिटायर्ड हुए हैं? तो इसका आंसर ऑप्शन ए आरबीआई से बीपी कानूनगो रिसेंटली रिटायर्ड हुए हैं और वो आरबीआई के डिप्टी गवर्नर थे।
और आरबीआई का एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? तो 1 अप्रैल 1935 को under Reserve Bank of India Act 1935। RBI का हेडक्वार्टर है मुंबई में और रिसेंटली इन्होंने 86 फाउंडेशन डे बनाया है। और आरबीआई का फर्स्ट गवर्नर था सर ऑसबॉर्न स्मिथ और प्रेजेंट टाइम गवर्नर है शक्तिकांत दास। अगला क्वेश्चन है, इस साल नेशनल हैंडमेड डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर ऑप्शन बी 3 अप्रैल को इस साल नेशनल हैंडमेड डे मनाया जाता है। तो यह कब मनाया जाता है? तो फर्स्ट सैटरडे ऑफ अप्रैल, मतलब अप्रैल के पहले शनिवार को नेशनल हैंडमेड डे मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आप आंसर कमेंट में देंगे। तो क्वेश्चन है, पालतू जानवरों पर कोरोना वैक्सीन लगाने की अनुमति देने वाला पहला देश कौन बना? Who became the first country to approve corona vaccine for pets? तो इसका आंसर आप कमेंट में ज़रूर दें।